मानव की जिंदिगी की सफलता विश्वास से संपर्ण होने से एक बालग जब भी अपनी शरी रात्रा शुरू करता है तो इसी उम्र से शुरू करता है अपने माता पिता के साथ कि वो उनके साथ रहकर एक उमर के बाद विश्वास पुर्वक जीने की योकिता से संपर्ण हो सकेगा मतलब वो जिंदिगी को ठीक से समझ भाएगा ठीक से जीएगा जिंदिगी उसके नियंत्रन में हो जाए यही उसकी अपेक्षा है फिर एक उम्र के बाद ऐसे विश्वास पुर्वक जीने के लिए अब उसकी ट्रेनिंग शुरू होती है उसका ट्रेनिंग को अगर समझने जाओगे तो वो स्वयम पर नियंत्रन पाने का ट्रेनिंग है फारा एजुकेशन स्वयम पर नियंत्रन पाने के लिए यह सारी ट्रेनिंग एजुकेशन को अगर देखोगे तो शुरू होती है बालक का अपने शरीर पर नियंत्रन पाने के लिए फिर आगे चलके भाशा पर नियंत्रन फिर जो उससे आगे विचार पर फिर वैवार पर तमाम तरह की जो स्कील्स हैं उन सब के नियंतरन की आउशकता होती है क्योंकि नियंतरन पुर्वक जीना ही विश्वास पुर्वक जीना है नपर वैवार में है ना कर बाडी में है थोड़ा बाडी और लेंग्वेज में कोई आधा अधुरा नियंतरन हमने करवाया है और वो कभी पूरा नहीं पड़ा विचार और वैवार की कमी के कारण इनसान किसी पर विश्वास ने कर पा रहा है खुद पर भी निकर पा रहा है फिर संग्रा करना और सुविधा में सुख ढूड़ना विश्वास के अभाव में उस इंसान की मजबूरी बन जाती है इसलिए आप देखो के ऐसा व्यक्ति जो है वो खुद पर नियंतरन के अभाव में ही हमेशा समस्य से घिरा रहता है और यह से बिना समाधान पाए या तो वो नोकर बनता है या शोशक बनकर जीता है यह उसकी मजबूरी है तो आज पूरी एज्यूकेशन से निकलना वाला आदमी विश्वास पुरक नहीं जी रहा है बलकि नोकरी और व्यापार पूरवक या शोशन पूरवकी जीता है यह उसकी मजबूरी है हमारी जिन्दगी पर हमारा नियंतरन रहे यही विश्वास है जैसे एक बार साइकल पर नियंतरन सीख गए तो आप साइकल को विश्वास पूरवक चला जा सकता है जिन्दगी भर ठीक इसी तरह मानों की जिन्दगी समझ में आ जाए संबंद समझ में आ जाए संबंद में नियंतरन पूरवक जीने के योगता आ जाए तो विश्वास पूरवक जीना बन जाता है यहाँ पर यह भी समझे जलूरी है कि संबंद में नियंदर्ण का मतलब है मानों का संबंद मानों के साथ और प्रकृति के साथ है उन दोनों संबंद में निश्चित दाईत्व करतेवे को पहचान लेना और जीने की युकता जाना और इसी में शामिल है अपनी जिनकी जुड़े तमाम मुद्धे जैसे वैवार क्या होगा कार रिकार करेंगे वैवसाय क्या होगा सिक्षन क्या है बच्चों का लालन पालन कैसे होगा यह जनम क्या होता है मृत्तु क्या होता है विवा क्या है यह सारे मुद्धों पर अपने दाईतों को करते हुए को हम ठीक ठीक पैचान पाएं और ऐसे जीने लग जि विश्वास के बल पर जहां काम करता है, वहां एक परिवार बन जाता है, और स्वयम में नियंतित रहकर परिवार के साथ सिकायत मुक्त होकर काम करते हुए समर्दी को जी पाता है, इसी समर्दी के एहसास के साथ आ नियंतित, आ विश्वास के साथ जीने वाला व्यक्ति जिन कुल मिलाकर विश्वास पूरक जीने का प्रमान है स्वैम्मेत रप्ति दूसरे मानव और प्रकृति के साथ पूरक का विजी से जीना ही विश्वास पूरक जीना है कर दो जीना है